हाव रूफीक्स सैमसंग जे सेवेन प्राइम टू एरफोन नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है एरफोन के इस प्रॉब्लम क के सैसे कर सकती हिए एरफोन के दिव्यरतिये को कुछ भी होते हैं तो आपको क्या चार करना चाहिए यहाँ पर isto Shotκα पो फॉल्व करना है मोबाइल के सॉल्व करने के लिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पेसा कामा ना चातें तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा किसी भी प्र येज्ग है ठीक है जहां पर ये-एरफून प्लđघ करते हैं तो उसका प्रॉल्लिम हो सकते हैं या फिर आपका एएरफॉन आप और आपको वीडियों करें वह आपके मोबाइल के लिए सपोर्टेट है या नहीं है ठीक है सेमसंग का एरफोन जो है आपको यूज करके देखना है जो कि और जिनल होगा और न्यूपीस आपको ट्राइगर करके देखना है तो वह दोस्तों यहाँ पर काम कर जाएगा ठीक है अगर नहीं कर रहे है कि अपना प्लग यह एरफोन का जो एक एरफोन प्लग करने का होल्ड एते तो यह बात के मज़ए से उसको साफ करने की कोशिश करें ठीक है क्यूंकि दोस्तों कई बर क्या हो जाते कोपर वागर अगर चले जाते उस प्लग के अंदर पर या फिर कोई डंस्ट बगरा जो है श्टाक हो जाते अंदर पे जहां पे आप एरफोन प्लक करते हैं मोबाइल पे तो उसके वज़े से दोस्तों प्रॉब्लम होते हैं तो थोड़ा साथ उसको साफ करने के कोशिश करें दुबारा से चेक करके ट्राइ कीजिए ठीक है तो इससे दोस्तों कई बर काम बन जाते है और आपका प्रॉब्लम हो जाते हैं तो यह भी आप करके देख सकते हैं तो थोड़ा जोर से आप और फास्ट से अपना जो एरफोन है उसको प्लग इन कीजिए और प्लग आउट कर दीजिए यानिकि इंसेट करना है और यहाँ पे बाहर निकाल लेना है ठीक है तो इतना क जो कि यहाँ पर दोस्तों कि आप करके देख सकते हैं तो इन सब दोस्तों बेसिक सॉलिशन की मददत से कई वर एरफोन के रिलेटेड जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं आपको तुटा हुए एरफोन वगरा यूस नहीं करना है ठीक है वरना आपको उससे प्रॉब् में रहा तो fixed हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ sound setting भी जो है मिल जाएगा sound and vibration के अंदर पर जाके अगर आप चेक करते sound qualities वगरा आपको earphone का यहाँ पर मिल जाएगा तो आप वो सब enable करके enable करके यूज़ करके देखें आपके sound adaptations को ठीक है सारे साथ में दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते आप software update करके देखें आपने mobile का अगर software update version नहीं है तो software update करके देखें उसके बाद earphone को यूज़ करके देखें अगर कुछ भी problem रहा software के related तो definitely problem fix हो जाएगा और आपका जो यहाँ पर mobile वो किसी भी Bluetooth device के साथ connected नहीं होना चाहिए अगर ऐसी वात है तो आप आपने Bluetooth को बन करके earphone plug करके देखें तो इससे कोई problem आपको नहीं होना चाहिए तो इस तरीके से आपका जो एरफोन जाके वह खराब हो चुका होगा ठीक है तो हाडवेर के रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकते हैं तो आप किसी भी टेक्निशन के पास जाके इसको fix कर सकती है या फिर दोस्तों सर्वेस सेंटर पर जाके भी इस problem को solve कर सकती है ठीक है तो हाडवेर के अगर प्रॉब्लम आजाते तो आपको यही जो solution यही जो process है फोलो करना पड़ते तो उसके बाद जाके आपका problem solve होगा तो इस तरीके से दोस्तों आप fix कर सकते हैं अपने एरफोन problems को उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंदे होगा thanks for watching